हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ की मैथ की बुक से एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर 9 है। तो आप इस video को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है find the coordinates of the points which divides the line segment joining A minus two comma two and B two comma eight into four equal parts. तो यहाँ पर इनका कहना यह है कि हमारे पास ये एक line segment है ए बी जो कि फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड हो रहा है। मान लीजिए ये डी है, ये सी है और ये ई है। ओके, तो एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, चार पार्ट है ना, one two three four, four equal parts में डिवाइड हो रहा है। तो हमें बताना है कि सी का कोऑर्डिनेट क्या होगा, डी का कोऑर्डिनेट क्या होगा और ई का कोऑर्डिनेट क्या होगा। तो यहाँ पर जो हमें कोऑर्डिनेट दिया गया है वो ए का दिया गया है minus two comma two, B का दिया गया है टू कामा एट। तो चलिए फिर इस क्वेश्चन को करेंगे। Solution, the given point, the given point of A and B are minus two comma two and two comma eight of line segment AB. अब यहाँ पर हम लेट करेंगे कि यहाँ पर C D E three point हैं जो लाइन ए बी को फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। Let the points A, C, D and E divides the line segment AB into four equal parts, four equal part as shown in figure. Okay, जैसा कि फिगर में दिखाया गया है। तो यहां पर होगा क्या, अगर आप ऑब्जर्व करेंगे ए बी को और ये डिवीजन इक्वल है, ये डिवीजन इक्वल है, ये डिवीजन इक्वल है, ये डिवीजन इक्वल है, तो डी जो होगा वो मिड में होगा, इधर दो डिवीजन और यहां से इधर दो डिवीजन, तो डी मिड में होगा और यहां पर mid point theorem यूज करेंगे। We observe that D is mid point on line A B, then अब यहाँ पर mid point theorem का इस्तेमाल करेंगे। mid point theorem क्या होता है, देखो अगर D के कोऑर्डिनेट को हम x कामा y लेट करेंगे तो उस केस में क्या बनेगा, x comma y is equal to, देखो जो mid point theorem होता है उसका फार्मूला होता है x comma y is equal to x one plus x two by two comma y one plus y two by two, ये फार्मूला होता है। तो यहाँ पर हम वैल्यू पुट करेंगे x one plus x two, देखो एक्स वन ये है, एक्स टू ये है, तो ये हो जाएगा minus two plus two by two comma two plus eight by two. इनको फर्दर सॉल्व करेंगे तो मिलेगा क्या, x comma y is equal to minus two plus two cancel हो जाएगा zero by two, two plus eight ten हो जाएगा बाई टू, तो ये फाइनली हमें मिलेगा जीरो कामा फाइव। देखो जीरो में टू से डिवाइड करेंगे आंसर जीरो मिलेगा, टेन में टू से डिवाइड करेंगे तो फाइव मिलेगा। तो ये हमारा कोऑर्डिनेट हो गया एक्स कामा वाई, किसका कोऑर्डिनेट हो गया, पॉइंट डी का। तो अभी के लिए हम यहाँ पे राइट कर देते हैं, ये हो जाएगा हमारे पास जीरो कामा फाइव। ओके, तो इतना आप राइट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो सिमिलरली आगे क्या करेंगे वो देखिए, जैसे हमने यहाँ पर ए और डी को अब एक line segment मानेंगे, तो मान लेते हैं हमारा ए और डी जो है एक line segment है। जहां पर हम सी पॉइंट लेंगे तो सी बिल्कुल मिड में आएगा, तो यहाँ पर जब mid point theorem लगाएंगे तो हमारे आराम से सी का कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। तो similarly point C is mid point of line AD, then mid point apply करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो x comma y is equal to, ये हमारा x1 y1 है, ये हमारा x2 y2 है, तो यहाँ पे रखेंगे minus two plus zero by two comma two plus five by two. इसको सॉल्व करेंगे तो देखो माइनस टू में जीरो माइनस करेंगे माइनस टू मिलेगा बाई टू और ये हो जाएगा सेवन बाई टू। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन कामा ये कैंसिल नहीं होगा तो ऐसे आएगा सेवन बाई टू। तो ये कोऑर्डिनेट हो जाएंगे हमारे पॉइंट सी के। इसी प्रकार से हम कोऑर्डिनेट फाइंड करेंगे ई पॉइंट के लिए। तो इस केस में हम क्या करेंगे, हम कंसीडर करेंगे ये वाला पोर्शन डी बी। तो मान लीजिए ये हमारा पॉइंट डी है और ये हमारा पॉइंट बी है, इसके बीच में पॉइंट ई जो है वो मिड में है, तो यहाँ पर mid point theorem लगाएंगे। Again Consider E be the mid point of line BD, then अब देखो जब mid point theorem लगाएंगे तो ये हो जाएगा x कमा y। अब यहाँ पर देखो ये हमारा x1 y1 है, ये हमारा x2 y2 है। वैसे आपका अगर x1 y1 उल्टा या सीधा हो जाए तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, zero plus two by two comma five plus eight by two. अब इसको सॉल्व करेंगे तो जीरो प्लस टू टू आ जाएगा, two by two, five plus eight thirteen आ जाएगा, थर्टीन बाई टू। तो यहाँ से मिलेगा क्या, देखो टू से टू कैंसिल हो जाएगा वन, और ये हो जाएगा थर्टीन बाई टू। ये हमारे डी के क्या हो जाएंगे, कोऑर्डिनेट हो जाएंगे। ठीक है, तो देखो इस प्रकार से मिलेगा क्या, मैं सबके कोऑर्डिनेट यहाँ पे राइट कर देता हूँ। देखो सी का जो कोऑर्डिनेट हमें मिला है वो है minus one comma seven by two, D का जो कोऑर्डिनेट मिला है वो जीरो कामा फाइव, और ई का जो कोऑर्डिनेट मिला है वो one comma thirteen by two. ये हमें कोऑर्डिनेट मिले हैं। तो लास्ट में हम एक लाइन राइट करेंगे, thus the coordinate of points C, D and E are minus one comma seven by two comma zero comma five and one comma thirteen by two. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इसको राइट डाउन कर सकते हैं। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।